हेलो बूर्निंग एंड वेल्कम बैक टु मैं चैनल तो मैं जारियों भी होगा दने के लिए और इत्ती तेज बारिश वी देखो क्या हालत हो है मतलब हमारे सोसाइटी के अंदर यह पूरे पेड़ से तूटके गिर गए और यहां पे कार खड़ी थी वह कार का न काच थोड़ा सा ब्रेक हुआ है और परसने स्क्रैच भी आ गया है और जो टू वीलर्स खड़े होती न वहां पर वहां पर भी एक जनका कार क गीरे तो चलते हैं अभी यह अंकल यह अंकल भी आ रहे है योगा के लिए है कि अंदर तो दिन बार बारिश हुई और देखो सब कैसे कचड़ा हो गया पूरा रोड रास्ता पेर सब गिरिया है तो चलते हैं अंदर अजब बारिश हो चाहे कुछ भी हो साटड़े हो या संड़े हो योगा हमारा घंटीनी रोज होता है तीडी कभी जूटी नहीं आती है तो हमने साटड़े संड़े भी आते हैं इवा करने के लिए ऐसालो योगा कर लेते हैं इसके बाद मिलते हैं यही है बोदीजी क्या बोलती है यह एक कउन है और अब पहचान के मुझे अब पहचान के मुझे इतना बड़ा बड़ा चोकले तीन चार्ट हो ने गए थी तब ने मैं चोकले बिला दो को अभी दिला दो निकल ले गए तीन बेटे अब तो चोकले चाहिए ना चोकले चाहिए ना चोकले से मेरे बड़ा को अभी जाते दिलाएंगे चलो आप एक चाहा है क्यो रो रही थी क्यो रो रही थी बताना पापा चिल्ला ही से मारी से तोला कहां पर मारी से हां कहां पर मारी से गाल में मारी से अच्छा और तुर भाईला नहीं मारी से भाईल नहीं मारे तोला मार थे तो मेरे खर चलेगी चल मेरे खर मैं तेरे को नहीं मारूंगी चलना मैं तेरे को आम भी खिलाओंगी और चोकलेट भी दोंगी कि 573 चलेगी मेरे ऍजा इसको ले के चलते आए चल पकड़ इसको जहेंगे अच्छाइन को भिनेंगे या यो जो लिग्या कफ्रस्क खांप इसको ले जलाएंगे पक्रण पकल पकल ऑन्य को पकल एक बस बता यह बेटी का है तो तू कैसे मेरे भी गले में हुआ है सासिखासी जही बुकारता आज बेटी को कितने बुन पिलाती है में तो इस दबाई मना करी हूँ बहुत बड़ी बाते हैवो पहले पुलते हैं अग्रेंटें अग्रेश्ट के पता क्या है अडियो इसको बाहुट लोग कोलते हैं अग्रेश्ट दावाईज़ । पालर में रहती थी ना तो ये कुछ कुछ करके कच्रा बाहर में फैक देती थी ना तिबोगी है मम्मी चोटी बच्ची हो क्या डस्टी बिन में नहीं फैक सकते हैं आख बच्ची है यह अब इच किस ना फिर दूप निकल आया कलकम ऑसम मस खा एक गब चलो चलो पांच बेज चलेंगे ठीक कलास रहता है तो अब ही जा रहे हम लोग मतलब आड़ बजे चलो तो क्या हो गया इतना तेज तुफाना है था कल पेड़ गिर के क्या हाला तुआ है आपरे तो अब जारी हूं में वापस घर योगा से और आज मेरी ऐसी बेज जती होगी और मुझे बोला कि मैं जल्दी घर जाना क्यों कर खाना भी बंदाना है ताइम मुझे जायागा। तो एक छान एक अंटी है यह दीडी है था सब्सक्राल देखे बोलती है तुम पूर पिर वोमिछ नेकी नेकी है। बिखी ते दिख थीatu ने मेरे इसे काम करती हूं। अभी काम करने लगी हुं देखके लोग सोसते कि काम ने करती हुङ लिकिन काम करती हुं необходимо अब अब घाना मैं कि मैं खुद बनाती हूं को मुझे घाना अच्छा लगता आ अज्छा मैं यह निए वगती हुआ भागी कुछ लोगों होता है कि यार खाना इजम जैसे तैसे ले दे के बना REMOTE यह डोज अैसा मेरे साथ तो चलो अभी चल गए गार देखने क्या बेखना बनाना है तक में बनारी हो कटल की जबजी तो इसको नो मैं हल्दी नमक डाल के पर अपटे सुबाल लोगी आगिस में से जो भी कड़ा पनो और वो जो चिपचिपा पनो तो नो को हड़ जाए तो यह हो गया है तो पानी स्ट्रेंट लेने के पाथ इसको फ्राइ करूंगी इसमें पर यहां पर मैंने पीस्ट बना है अधरक लसन और थोड़ा सा गरब मसाद इसमें के चैट किया है तो चब अच्छे से यास फ्राइ हो जाए मैं तब मैंसे डालूंगी इसमें इसको भी न अच्छे से तील में फ्राइ करना है तो यह मसाला को न में अच्छे से फ्राइ करूंगी इसके बाद इसमें कठल आट करूंगी दब तक इसमें से जॉसमें नहीं चला जाए था न तब तक इसमें अच्छे से फ्राइ करना है तब तक इसमें अच्छे से फ्रा अगर आपको सुखी खानी है तो आप ऐसे सुखी भी रख सकते हो आपको जितना डालना पुट्त डाल सकते हैं यहां भी में बनाऊंगे रोटी अच्छा लगे तो यह थोड़ा सैसी अच्छा लगे अच्छा लगे नहीं होगे तो आपको आप अपने लिए फ्रूट्स काट लोंगे भी अंगर को चले गाए ओफिस यह सिफ महीं खाते हूं अंगुर तो खाते हैं नहीं बट मुझे बहुत पसंद है कीवी ड्राइगन फूट भी मुझे पसंद है बट मुझे पिंक कलर वाला पसंद है पिंक थाने तो मैंने लिया नहीं कि अगर थोड़ा सा थोड़ा सा नरम जैसा रहता है मुझे भून ही पसंद आता बिलकुल भी मुझे खाने में यजिब लगता है तो मैंना इसको थोड़ा सा देख करी लेती हूं वसे को से च्छिल हो डिली असे कर लेंगी अर एकली असको दो ने एन वाले पाणी से वह में व्लाम करता हैं मैं कोई वह जीज助 ना पीने वाले पानि से वाश करना प्रैफर करती मैं और वह टंगी लगारी और इैधर उज़र ननाल पानी केसर된 sentido तो नहीं करती हूं मैं इसी सही करती हूं और निके साइट्स भी कट कर लूँगी कर लूँदे लूँदे मैं खाने वाले हूं उसके बाद लंच करूँगी लंच में लें लाए हूं जो मैं अंगुर बनाई हूं लुदे में लूट न लाए हूं चेंज करकर खाते हूं कभी यह नेमा दूट बना लिया या पिर कभी जो आना सिक़ बना लिया thinner आपने लिए करती हूं इसलिए मैं अपने लिए थोड़ा से बनाती हो इसी से खाऊंगी मदल बने टू फ्राइडे मैं अपने से जो बना आउना मतलब कुछ हैल्दी टैप है तो मैं वह खा सकती हुआ लेकिन बाकी सैटरडे और संडे तो मतलब एकदमी अनहेल्दी खाना हो पाल बाढ बाल प्रखोंगर तो मैं यहां रोटी बना ले दियो है बद़िए ओड्स की रोटी बना रही हो मैं तो कैसे बिंता है तो असलों हल्के से इसको पेल नुपरते है तो नहीं तो तूट भी सकता है तिक रॉट और जाता है थोड़ा बहुत, तो नहीं होता है बोरी अघरीख old गल आSer schizophrenia ऐसा हुआ से गला का'm ड sécurité बिर्दोय पाराफ्डिक है खिल्सोय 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 खो मेंसे है arm कर दो ये रोटी भी बना लिए और सुबह मैंने जो बनाई थी कठल की सब्जी वही मैं भी खा रही हूं और सच में कठल की सब्जी बहुत ही डेस्टी बनी है मतलब मुझे लगानी था कि इतना अच्छा बन जाएगा बट ये मैं थोड़ा सा अलगतरी की समनाई हूं बहुत ही अच्छा बनाएं कठल में जादी लाई थी बट फिर भी देखो मैं थोड़ी सी बनाई आदी बनाई थी फिर भी इतनी बज़गी है तो चलो मैं कर लेती हूँ अपना लंच और इसके बाद फिर मिलते हैं आज रात को मैं कनने वादी फिश फ्राय तो मैं इसको ना खल्दी और नमक से अच्छा से मैरिनेट कर लोंगी और इसमें कुछ भी मसाला में डालेंगी विएकि आज ना मैं से फिश फ्राय और मैं रोटी खाऊंगी तो इसलिए मैंने फिश फ्राय किया है अज़ फिश के तेम के साथ भी बहुत अच्छा लगता है मज़ हम बिंगॉली ज़सा खाते हैं तो अच्छा लगता है हम लोगों तो इसको तो आपना नहा पे ना फिल्दी और नमक से चिसद निक्स कर लि मस्टर्ड ओयल में तो फ्रइय करें। समय दो फ्री तुल में मुझात करें। टरंज के और सीवलीन करें, सबस्त अब्सक्राइब रिवागा मांने बुधा बूवागी नीम उक्तितिू दो प्राइब करते हैं तो खाना खाने के बाद मैं यहां आम काटिये हूँ इस आम का नाम मुझे नहीं पता अंकुर लेका थे बढ़ी यही समझ गे थी कि यह थोड़ा सा खट्टा होगा और सच में बहुत तो नहीं खाया गया तो इसके बाद हम इसाम को फेक दी क्योंकि सच में बहुत जादा खटा था और देखके भी लग रहा था खटा होगा पर थोड़ा सा खायते और नहीं खाया गया तो मैंने बुला छोड़ दो अगर यही सुबह होता ना मतलब सुबह के टाइम अगर मैं यह मैंगो काटती और कटता रहता तो मैं इसका शेक बना देती क्योंकि अगर थोड़ा सा हलका खटा रहने से ना उसमें शुगर एट करके ना इसमें शेक बना देने से ना वह अच्छा होता है मतलब वह उतना जदा खटा नहीं लगता शेक थीक भी लगता बड़ इसको किक ने कि अगर यह बहुत सदा खटा उनकिष सब हम लगई है यहाँ सब आप क्लिओं अनयोज मेरे दिन आपह Bennett आर्ढ़ा होता है तो मेरे दिन का तो दढ़ा है यहाँ से क्योंकि मैं रात में खनावाना खाने के बाद साब पटब में पानी-बनी दालने के बाद फिर उसके बाद हमने सोने जाते हैं और पानी भी यहाँ पे ना काफी गरम भी हो जाता है इसलिए मैं थोड़ा सा और जब अंधेरा हो जाते हैं तब ही पानी डालती हूँ ताकि ना पानी थोड़ा से नॉर्मल टेमपरेचर में आ जाए वरना वह बहुत जा मतलब इसमें इतना पानी डालने के बाद मैं रोज पानी डालती हूँ बट फिर भी शाम तक पूरी मिट्टी सुख जाती इतनी तेज धूप आती है आज तो चांद भी बहुत अच्छा लग रहा था तो मैंने ना चांद का भी वीडियो लिया है जो आपको आगे दिखेगा तो आज का ब्लोग में यहीं एंड करती हूँ आई होप आपको आज का यह ब्लोग अच्छा लगा होगा और अगर अच्छा लगए तो प्लीज लाइक, फोलो शेर और सुब्सक्राइब करते हैं ने ने नेक्स वीडियो बाई